हेलो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिंगल रिपेटेड सिंगल स्टैप बड्ड जोइंड के बारे में आईए शुरू करते हैं सबसे पहले हम एक सिंगल रिवेटेड शिंगल फ crack button बडडोंड मनाएंगे उसके लिए अकरना पड़ेगा बडड्डोंड मतलर यह हमारा हो गया मर्डड्ड जोइंड अब उसके बाद हमारा है सिंगल स्टैप यह हमारा जो सिंगल स्टैप हो गया यह हमने इसमें रख दिया और अब आता है इसको हमें करना है सिंगल रिवेटेट तो सिंगल रिवेटेट का मतलब यह है कि यह प्लेट भी इस से जुड़ेगी यह प्लेट भी इस से जुड़ेगी तब यह सिंगल रिवेटेट कहलाएगा तो यह तो हो गया हमारा इस प्लेट से यह भी अभी पूरा नहीं बूलेंगे इसको सिंगल रिवेटेट क्योंकि केवल यही यही जो स्ट्रैप है इस प्लेट से जुड़ी भी है अब यह पूरी कहलेगी दोस्तों यह हमारी सिंगल रिवेटेड सिंगल स्ट्रैप बड जॉइंट त्यार हो गया तेके दोस्तों अब यह जो टेक्निकल टॉम्स है वह हम बुक के माध्यम से समझ लेंगे यह देखिए यहां पर सिंगल रिवेटेड सिंगल स्ट्रैप बड जॉइंट है इसमें आप देख सकते हैं इसमें सिमिलर एक यह दो प्लेट है जो बड जॉइंट में रखी वी है इसके उपर यह एक स्ट्रैप है ठीके दोस्तों तो यहां से यह सिंगल रिवेटेड हो गया देखा आपने और यहां से एक सिंगल स्ट्रैप हो गया अब इसमें यह पिछ है जो की जो होती है 3D और इसके अलावा हमेचा जो इसका मार्जिन रहेगा M वो क्योंकि इससे किनारे पर शीट है इसलिए 1.5D अगेन इसके किनारे की शीट की किनारा यह है यह भी 1.5D और अगर आप देख सकते हैं क्योंकि यह बड जॉइंट है और इसका जो जॉइंट है यह भी एक किनारा है इसलिए इसके केंदर से इसकी दूरी भी 1.5D ही होगी इसको बहुत अच्छे को के वह मेंशह को होता है, जहां पर भी किसी शीट या प्लेट या स्क्राइफ की किनारी आती है वहां से जो रिवेट होगी उसकी जो डिस्टेंस होगी हमेशा 1.5D ही ही होगी तो इसलिए हमने जो यह Uपर की स्ट्राप थी उसकी किनारी से इस रिवेट के से इस already sounds है और यह दोनों प्लेटें यहां से जूड रही है तो यानि यहां से यहां तक भी 1.5D होगी और यहां से यहां तक भी 1.5D होगी यह देखिए अगर मैं उपर रख रहा हूं ताकि आप अच्छे समझ जाए यह देखिए यह सिमलर हुआ जैसी नीचे अगर हम यह प्लेट कर रहे हैं तो इसके यह टी कैसे निकाल रहा है तो हमें टीवन कैसे निकलेगा इसको हमें और समझना है तो दोस्तों इस तरह समझेंगे कि माना की यह कोई दो प्लेट्स है जिन जो बड्ड जॉइंट के तुरू हम इसको चोड़ने वाले हैं और इसकी जो मोटाई है थिकनेस है वो टी है तो ऐसी कंडिशन में हम जो इसके उपर की जो हम सिंगल प्लेट लगाने वाले हैं जो सिंगल स्ट्रैप है उसकी थिकनेस हमने निकाल ली तो नॉर्मली क्या होता है कि जो इसका अगर हम कहते हैं कि 0.625 T यानि जो प्लेटे हमें जोड़नी है उसके मोटाई का 0.625 के गुड़नफल के बराबर होता है और अगर हमें यह समझना हो कहां से निकलना है तो हमारे पहले से एक फार्मूला है कि किसी भी प्लेट की थिकनेस अगर निकालनी है रिवेट की डाया को अगर हम छे से उसका वर्ग कर दें तो उसकी प्लेट की थिकनेस निकल जाती है इसको फार्मूले को आप ऐसे ज़़ा अच्छे से पिचानेंगे यानि कि कि किसी रिवेट की जो डाया है शैंक का व्यास है वो निकालने के लिए 6 root T होता है यानि कि अगर यह पता है तो आप यह निकाल ल जाएगी तो दोस्तों देखा आपने इस वीडियो में हमने अच्छे से सिखा सिंगल रिवेटेड हमने सिखा सिंगल रिवेटेड सिंगल स्ट्रैप बड जोइंट कैसे बनाया जाएगा अब सिंगल रिवेटेड डबल स्ट्रैप बड जोइंट की बात हम नेक्स वीडियो बगरेंगे